दोस्तों, आप अपने computer ko reset करना चाहते हैं तो आप एक रिस्टोर पॉइंट बनाकर रीसेट कर सकते हैं आसानी से। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे किस तरह से आपको रिस्टोर पॉइंट बनाना होता है और किस तरह से अपने computer ko reset करना होता है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन अभी तक आपने अपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा टेक्नोलॉजी संबंधित जानकारियाँ पाने के लिए। तो दोस्तों, आपको computer पर राइट क्लिक करना होगा। इसके बाद में आपको नीचे ऑप्शन मिल जाएगा प्रॉपर्टीज का, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको थर्ड ऑप्शन मिलेगा सिस्टम प्रोटेक्शन का, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर देखिएगा आपका यहाँ पर सिलेक्ट रहना चाहिए सिस्टम प्रोटेक्शन। इसके बाद यहाँ पर आपके सामने ड्राइव आ जाती हैं। आप किस ड्राइव में अपना रिस्टोर पॉइंट क्रिएट करना चाहते हैं उस ड्राइव को आप सिलेक्ट करेंगे। जैसे कि यहाँ पर हम लोकल डिस्क ई में बनाना चाहते हैं तो लोकल डिस्क ई को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है क्रिएट, इस पर हम क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद हम जो भी रिस्टोर पॉइंट बनाना चाहते हैं उसका यहाँ पर नाम दे देंगे और नाम देने के बाद यहाँ पर आपको क्रिएट पर क्लिक करना होगा। क्रिएट पर आप क्लिक करेंगे तो आपका रिस्टोर पॉइंट थोड़े ही टाइम में बन जाएगा। इसके बाद में आप अपने computer ko reset करना चाहते हैं तो रीसेट करने के लिए आपको क्या करना होगा, फिर से यहाँ पर आपको कैंसिल करने के बाद आपको यहाँ पर सिस्टम प्रोटेक्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद में यहाँ पर देखिए दोस्तों, आपने जिस ड्राइव में आपका रिस्टोर पॉइंट बनाया हुआ है उसे हम सिलेक्ट कर लेते हैं। जैसे हमने ड्राइव यहाँ पर ई में बना रखा है तो ई में हम सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद में हम जाएंगे इस वाले ऑप्शन पे सिस्टम रिस्टोर पर। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिएगा इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर नेक्स्ट पर हम क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए दोस्तों आप लोगों का आ जाएगा डिस्क्रिप्शन में आपने जो नाम दिया था वो यहाँ पर शो करेगा। इसके बाद में यहाँ पर लोकल डिस्क आ जाएगी सी और इसके बाद में आपको फिनिश कर देना। फिनिश करने के तो यस पर क्लिक करने के बाद आपका computer reset होना शुरू हो जाएगा और कुछ ही समय बाद आपका computer reset हो जाएगा, आपका computer शटडाउन होगा, उसके बाद में दोबारा से रीस्टार्ट हो जाएगा और उसके बाद में आपका जो computer है वो टोटली रीसेट हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपने computer ko reset कर सकते हैं। मैंने windows 7 में बताया है, आप अपने जो भी वर्जन है उसके हिसाब से यहाँ पर ऑप्शन सर्च कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ, जिससे कि जिनको प्रॉब्लम हो रही है उन तक जानकारी पहुंच सके और तो वो भी अपने सिस्टम को रीसेट कर सकें। तो चलिए इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।